हलो बच्चों, Soils in India chapter का ये है part 3 और ये final video भी है इस chapter का, इसके अंदर हम chapter को पूरी तरह से complete कर लेंगे, इसमें हम soil के erosion के बारे में पढ़ेंगे, types of soil erosion के बारे में पढ़ेंगे और preventive measures के बारे में भी पढ़ेंगे कि soil को erosion से कैसे बचाया जा सकता है, ठीक है, तो चलो शुर erosion, the wearing away, यानि कि due to action of winds, wearing away and washing down of soil cover is known as soil erosion, a wearing away यानि कि उड़ जाना upper layer का हवा की वज़े से, या फिर धुल जाना किसकी वज़े से, running water की वज़े से, इन दोनों ही चीज़ों को हम कहते हैं, soil erosion, clear हो गया, soil erosion अब पानी से भी हो सकता है, हवा से भी हो सकता है, जो कि आपने यहा पर भी देखा, यहाँ पर भी देखा, तो सबसे पहले हम बात करेंगे, soil erosion by water, देखो, सबसे पहला है, gully erosion, और यह जितने भी terms यहाँ पर लिखे हैं, they are most important for define the following terms type of question, ठीक है, तो gully erosion के बारे में पढ़ते हैं, this occur during heavy rainfall, यह कब अकर करता है, soil erosion, heavy rainfall की वज़े से, when running water cut through the soil making deep channels जब पानी इतना जादा बरस जाता है, उसमें इतना जादा flow होता है कि बड़े-बड़े gullies बन जाते हैं, ठीक है, deep channels बन जाते हैं, जिनको हम gully कहते हैं, तो इस तरह के erosion को हम gully erosion कहते हैं, ठीक है, the land thus becomes unsuitable for cultivation and it is known as bad land, इतने बड़े-बड़े गड़े बन जाते हैं, इत ठीक है, second आता है हमारा rail erosion, it occurs when runoff water form small channels running down the slope, आपने देखा होगा जब धलान पर पानी बहता है, तो अलग-अलग direction में बहता है, जहां पर उसको soft soil मिलती है, वो इसको erode करके अपने लिए channel बना लेता है, छोटे-छोटे से, इसको हम बोलते है sheet erosion, ठीक है, ये gully erosion का ही एक intermediate stage है, और आगे चलके यही बन जाता है gully erosion, यानि कि जो शुरुवात होती है, वो rail erosion होती है, और बाद में हो जाता है, वो gully erosion जब वो channel बहुत जादा बड़े हो जाते है, फिर आता है sheet erosion, सबसे जादा easy है, जब upper layer, जब top soil जो है, वो पूरी तरह से wash away हो जाती है, because of running water, तो इसको हम बोलते है, sheet erosion, next आता है हमारा leaching, leaching मैंने आपको already discuss किया, types of soil में, कि जब high temperature और high rainfall की वज़े से, nutrients of soil जो है, वो deep down percolate कर जाते हैं, और उपर की जो soil है, वो infertile रह जाती है, तो इसको हम बोलते हैं leaching, फिर आता है stream bank erosion, यह कैसे होता है, it occurs when stream of river change their course, जब river अपना course जो मिट्टी है, उसको काटती है, ठीक है, एक को काटती है, मैदलब, अगर अपना रास्ता change कर रही है, मुड रही है, तो एक तरफ से मिट्टी को काटेगी, और दूसरी तरफ deposit करेगी, तो इसको हम बोलते है, stream bank erosion, and last में आता है हमारा sea or shore erosion, जब बहुत ज़्यादा powerful waves आत है, तो इनकी speed, इनकी intensity इतनी ज़्यादा होती है, कि ये coastal area में erosion की activity perform करती है, ठीक है, और अलग अलग तरह का rock structure form करती है, जिसको हम बोलते है, sea or shore erosion, ठीक, फिर आता है हमारा soil erosion due to human action, human action की वज़े से soil erosion कैसे हो रहा है, सबसे पहले deforestation, जंगलों को काट देते है, जंगलों क के लिए main काम यह है कि वो मिट्टी को hold करके रखते हैं, ठीक है, वो capture करके रखते हैं उसको जिससे की erosion नहीं होता है, लेकिन जब इनसान या human being deforestation करता है, तो erosion होता है, ठीक है, और मिट्टी पह जाती है, उसके लावा over grazing, अब आप बहुत जादा जानवरों को चराएंग clear, चलो, आगे बढ़ते हैं, soil erosion by winds, अब पानी हो गया, इनसान हो गया, अब हवा भी तो erosion कर रही है, कैसे कर रही है, when the wind blow away, the top soil is known as wind erosion, अब जब top soil को हवा उडा ले जाती है, इसको हम wind erosion कहते हैं, कितना simple है, ठीक है, second point, when a bare land is exposed to high speed winds, जब एक खुला खाली मैदान मिल जाता है, तो जितने भी smaller particles होते हैं, वो सारे के सारे move हो जाते हैं, bounce करते हुए, इधर उदर उचलते हुए, ठीक है, और इसको हम कहते हैं, saltation, क्या कहते हैं, saltation, और इसके अंदर term जो important है, bouncing and hopping manner, ठीक है, इधर उदर टकराते उड़ते हुए, hopping and bouncing करते हुए, वो सारा का सारा जो धूल है, वो उड़ जाती है, इसको बोलते हैं हम, saltation, ठीक, थर्ड आता है, the rolling and the sliding of larger soil particles, अभी तक हम किसकी बात कर रहे थे, smaller soil particle की जो उड़ गई, अब जो इससे थोड़े से बड़े size के particles हैं, वो rolling करते हैं, sliding करते हैं, और इसको हम बोलते हैं, soil creep, ठीक है, तो एक हो गया saltation, दूसरा हो गया, soil creep, आगे बढ़ते हैं, in India the following regions are affected by soil erosion, अब इंडिया में soil erosion किसे कौन कौन से area affected हैं, इससे पहले हम ये flow chart देख लेते हैं, causes of soil pollution in India, soil के pollution के लिए इंडिया में कौन कौन से causes, जिम्मेदार हैं या causes हैं, तो सबसे पहले देखो, heavy population, and pressure on land, deforestation, topography, over grazing, bad farming techniques, and heavy downpour of rain, ये इतने factor हैं, जो कि soil के pollution को एक तरह से perform करते हैं, या फिर उसको cause करते हैं, clear? चलो, अब आगे बढ़ते हैं, in India the following regions are affected by soil erosion, कौन कौन से? सबसे पहले, bad land of Chambal and Yamuna rivers, western Himalaya region, छोटा नागपूर प्लेटू का region, तापती सावरमती वैली जो की गुजरात में हैं, उसके बाद regular soil area of महारास्ट्रा, यानि black soil की बात हो रही है, and dry areas of राजिस्थान, गुजरात, एन हरयान, ये इतने areas हैं, जो की soil के erosion से बहुत ज़ादा affected रहते हैं, तो भाई, ये तो हो गई बात, soil erosion की, अब soil को erosion होने से कैसे बचाया जाए, method to prevent soil erosion क्या-क्या हो सकते हैं, चलो देख लेते हैं, सबसे पहले है हमारा contour ploughing, ठीक है, या ploughing भी बोल सकते हो, when you plough along the contour lines, it is called contour ploughing, ठीक है, contour lines का मतलब, same height पर जब आप ploughing कर रहे हो, उस this is the flow of water down the slopes and does help in soil conservation, और इससे होता क्या है, कि जो soil का erosion है, flow करते हुए water के साथ, downward वो थोड़ा सा कम हो जाता है, और soil हमारी conserve हो जाती है, second आता है, terrace farming, अब यहाँ पर देख लो ये, ये terrace farming का photo बना हुआ है, अब यहाँ पर आप देखो क्या है, छोटी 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 farming और ये भी soil erosion को slow down कर देती है, strip cropping की बात करते हैं, when strip of grass are grown between the strip of crops, अब देखो crop की जो strips हैं, उनके बीच में भी आप घास के strips अगर लगा देते हो, तो जो slope पर पानी बहते हुए आ रहा है, उसकी speed को ये घास की जो strips हैं, वो weak कर देंगी, ये slow down कर देंगी, जिसकी वज़ इसरा हवा जो आ रही है, हवा को भी ये घास जो है, वो slow down करने का काम करेगी, तो ये strip cropping, shelter built की बात करते हैं, तो देखो ये फोटो बना हुआ है, ये जो है basically काम करता है, desert area में, जहां पर बहुत ज़दा धूल उरती है, ठीक है, हवा से erosion होता है, तो क्या करते हैं, ये दो सारे पेड लगा देंगे, जिसकी वज़े से wind का जो force है, वो break हो जाएगा और wind slow down हो जाएगी, ठीक है, और ये बहुत ही ज़दा useful method है, desert area के लिए, फिर आता है हमारा plugging of gullies, यानि की channel बना देना, क्या है, जब हम slope पर खेती कर रहे हैं, तो उसके रास्ते पर बहुत गहरी गहरी नालियां बना देते हैं, इससे होता क्या है, जो silt heavy rainfall के साथ बह के आती है, वो उन गड़ों में deposit हो जाती है, और पानी उनके ऊपर से बह जाता है, तो इस तरह से हम soil को बचा लेते हैं, clear हो गई बात, चलो, अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम देखेंगे, में आप देखोगे कि during the sixth plan of flood prone rivers, the program enhances the ability of the catchment by absorbing rain water and reducing erosion, इसका main काम क्या है, इसका main काम यह है कि जो flood prone area है, वहाँ पर किसी भी तरह से catchment area के अंदर rain water से जो erosion हो रहा है, उसको बचाया जा सके, ठीक है, second point, river के आसपास का जो area है, उसको भी develop किया जा सके, ठीक है, तो यहाँ पर बात हो रही है, second point किया, scheme of reclamation and development of ravine areas, जो की 1987-88 में मद्रप्रदेश उत्रप्रदेशन राजिस्थान में launch किया गया था, और इसके अंदर e-forestation को भी motivate किया गया है, कि आप जितने जादा से जादा पेल लगा होगे, उतना ही जादा अच्छा होगा, कि हम soil को erosion से बचा सकते हैं, ठीक है, तीसरा point कहता है कि हमने shifting cultivation को ban किया है, कहाँ कहाँ पर, अरुनाचल प्रदेश पर, मिजोरम पर, नागलेंड, तरपुरायन, आस्थाम, shifting cultivation के अंदर बहुत जादा forest काटे जाते थे, इसलिए इसको ban किया गया, ठीक, इसके बाद, जो हमारा seventh five year plan यानि कि जिसको पंच वर्षिय योजना कहते हैं, वहाँ पर एक तरह से fertilizer का balancing use करने के लिए, ये motivate किया गया, कि आप जादा से जादा bio fertilizers का use करो, तो ये कुछ program चल रहे हैं, जिनके बारे में बहुत detail में बात की जा सकती है, लेकिन अभी आपके standard पर इतनी ही बात की जानी और अब मैं आप से मिलूँगा किसी next chapter के साथ, तब तक के लिए thank you so much, if you have any question you can ask in the comment box, I will try to reply everyone, thank you